हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 26 जुलाई से लेकर 1 अगस्त तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को पढ़ते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं four of pentacles reverse and postponement. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक कोई चीज़ या तो आप let go कर रहे हैं या फिर कोई चीज़ आपके हाथ से जा रही है, या फिर से मैं कहूँगी कि किसी चीज़ को आपको let go करना पड़ रहा है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे थे या किसी प्रोजेक्ट के साथ आप बहुत अटैच हो रहे थे, बहुत क्लिंग कर रहे थे, वो ही कहीं आपके हाथ से जा रहा है या आप let go कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए कोई इंसान हो सकता है, कोई सिचुएशन हो सकती है, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपने कहीं इन्वेस्ट किया था तो कहीं उसी से रिलेटेड आपको लग रहा है कि इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है, या फिर अगेन वही चीज़ आपके हाथ से जा रही है। और देखिए ये मनी का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि पैसा भी आपके हाथ से जा रहा है, आपका खर्चा हो रहा है। और कहीं अगेन देखिए जो भी चीज़ आपके हाथ से जा रही है, कहीं आप बहुत ज़्यादा उसके साथ अटैच हो रहे थे, बहुत ज़्यादा आप उस चीज़ को क्लिंग कर रहे थे। और यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए बहुत सिंपल सी चीज़ें हो सकती हैं, कोई बिहेवियर हो सकता है, कोई आदत हो सकती है, किसी कुलीग की कोई बात हो सकती है जिसको आप let go कर रहे हैं। तो देखिए कुछ लोगों के लिए बहुत ही पॉजिटिव रह सकता है और कुछ लोगों के लिए थोड़ा सा नेगेटिव रह सकता है, या मैं कहूँगी कि इतना पॉजिटिव नहीं होगा। तो देखिए जो भी हो, ये वीकली रीडिंग है तो बहुत कोई बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, छोटी मोटी सी चीज़ें हमें किसी लेवल पे या तो परेशान करती हैं या फिर खुश करती हैं। और यहाँ पे देखिए नीचे पोस्टपोनमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है, या तो कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं या फिर कुछ चीज़ों को आप डिले कर रहे हैं। यहाँ पे भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए सिंपली ट्रैवल हो सकती है या कोई ट्रैवल प्लान हो सकता है, और कुछ लोगों के लिए अगेन कोई प्रोजेक्ट मिलना था, किसी चीज़ पे आपको काम करना था, या फिर कोई डेडलाइन आपने खुद को दी थी, या you know work place की तरफ से, ऑफिस की तरफ से या बिजनेस की तरफ से एक डेडलाइन थी कि भाई तब तक तो आपने काम करना ही करना है और कहीं you know वो डेडलाइन आप नहीं अचीव कर पा रहे हैं। इन नटशेल अगेन मैं कहूँगी कि कुछ चीज़ें पोस्टपोन हो रही हैं, डिले हो रही हैं, या फिर से you know आप डिले कर रहे हैं, आप पोस्टपोन कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of wands and flowering. तो देखिए दोनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। फ्लावरिंग के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो बहुत ही एक ब्यूटीफुल एनर्जीज़ हैं। इनफैक्ट बहुत ब्यूटीफुल एक वुमेन कमल फूल पर बैठी हुई हैं और जब भी भी ये कार्ड आता है तो मुझे you know एक माँ लक्ष्मी का एहसास होता है। माँ लक्ष्मी सुख, समृद्धि, पैसा या फिर लग्जरी कंफर्ट का कारका है, तो कुछ ऐसा ही डीपर लेवल पे रह सकता है। और देखिए यहाँ पे फीमेल हैं तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई फीमेल हैं जिनकी तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज़ हैं, जिनकी तरफ से एक हैप्पीनेस, एक जॉय आ रही है। टू ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड को हम देखें तो कहीं आप चीज़ों को लेके बहुत कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई अच्छी खबर आउट ऑफ the country आ रही है या फिर इन जनरल भी आ रही है, और जो भी आप कर रहे हैं बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है, बहुत एक एंथुजियाज़म, बहुत एक एक्साइटमेंट रहती हुई दिख रही है। और हो सकता है कि कुछ चीज़ें आप प्लान कर रहे हैं या फिर जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में करना चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड नेक्स्ट स्टेप्स के बारे में सोच रहे हैं या फिर नेक्स्ट स्टेप्स के ऊपर काम कर रहे हैं। कैसे एक ग्रोथ, कैसे एक प्रोग्रेस आप इन जनरल या फिर पर्सनल लाइफ से रिलेटेड किस एरिया में, किसी एरिया में लेकर आएँ उसके बारे में सोच रहे हैं। और हो सकता है कि कोई चीज़ किसी के साथ मिल के आप कर रहे हैं, थोड़े से डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहे हैं, बट फिर भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्ट आप दोनों एक दूसरे के साथ महसूस कर रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है इन जनरल के लिए, पर्सनल फ्रंट के लिए अच्छी एनर्जीज दिख रही हैं, अच्छी चीज़ें आ सकती हैं, अच्छी खबर आ सकती है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है अर्थ गार्जियन, और ये कार्ड कहता है स्टे रूटेड एंड ग्राउंडेड। तो देखिए जो भी एलिमेंट्स हैं, अर्थ कहीं एक पैसिव एलिमेंट रिप्रेजेंट करती है। आप एयर देखें तो भाई एक जगह नहीं टिकती, पानी भी चलता रहता है। अर्थ ही एक ऐसा एलिमेंट है जो रुका रहता है। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए गाइडेंस यही है कि जो भी आप करें इस वीक, आप बहुत सोच समझ के डिसीजंस लें, आप इम्पल्सिव ना हो, आप जल्दबाजी ना करें, थोड़ी सी अपनी ग्राउंडिंग करना या फिर थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को समझ के आगे बढ़ना इस वीक आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन राशि का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, navy blue, indigo colours आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।